नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है शवाम सौगत है अपका इस वीडियो में आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे टॉप फाइब गवर्मेंट कॉलेजिस और यूनिवर्सिटीज इन इंदोर जोकी इंदोर में लोकेटेड है सबसे पहले हम एडविशन प्रोसीजर के बारे में बात करेंगे कि एडविशन मेरिट बेस पर होंगे या फिर एंटरेंस एक्जाम कराया जाएगा उसके बाद हम बात करेंगे कोर्सिस के बारे में कि कौन-कौन से कोर्सिस यहां पर एविलेबल रहेंगे वीवी देभी अहिल्या विश्वेविद्याल है जो की एक यूनिवर्सिटी है इन दोर में लॉकिटेड है अब बात कर लेते हैं हम इसके एडवीशन प्रोसीजर के बारे में तो यहाँ पर जो एडवीशन होता है वो अभी तक मेरिट बेस पर एडवीशन होता था लेकिन इस साल से यहाँ का एडवीशन प्रोसीजर चेंज कर दिया गया है और यहाँ पर जो एडवीशन होंगे डवीशन होंगे वो एंटरेंस एक exam देना होगा जो कि CET common entrance test अगर आप इसको qualify कर लेते हैं तो आप इसमें admission ले सकते हैं अब बात कर लेते हैं इसके courses के बारे में कि यहाँ पर कौन-कौन से courses available हैं तो आप यहाँ पर टोटल 228 courses available हैं आप BEE BSC BA जितने भी courses हैं आप यहाँ से कर सकते हैं इनकी link मैंने description में दी है description में आपको link मिल जाएगी आप बहाँ पर courses भी देख सकते हैं और fee structure भी देख सकते हैं अब second number पर जो हमारे पास college है वो की government holker science college second number पर हम बात करने जा रहा है government holker science college की सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इसके admission procedure के बारे में तो यहाँ पर अगर आप admission लेना चाहें तो यहाँ पर जो admission होता है वो merit based पर admission लिया जाता है अभी जो form डलते हैं आपके e-previce e-previce online MP online से आप apply कर सकते हैं registration करा सकते हैं आप MP online e-previce awards जो website हैं वहां से इसके लिए apply कर सकते हैं और यहाँ पर landfill करा लिया जाते हैं और यहाँ पर courses यहां पर भी same as it is DABB की तरह बहुत सारे courses हैं यहां पर हम बात करते हैं सबसे पहले BST के बारे में यहां पर BST courses अगर आप करते हैं BST तो यहां पर जो BST की fee है वो BST की fee 11,200 सिर्फ एक year की है fee विल्कुल ना के बराबर है क्योंकि यह government colleges है इसलिए आपकी वन year की 11,200 means total 3 year जो BST course होता है उसकी fee आपको यहां पर 32-33,000 के आसपास fee पढ़ेगी पूरी total अब MST के बारे मैं बात कर रहे हैं तो यहां पर MST की 30,000 से लेके 50,000 जो की total fee रहेगी MST की ठीक है अब इसके बाद हमारे टॉफ ठाइड पर जो college है टॉफ ठाइड पर है अटल विहारी भाचपई जो की art and commerce college है यहां पर भी एडवीशन जो होते हैं एडवीशन साइट है आप बहां पर registration करा सकते हैं यह प्रेवेस पर और बहां से आप इसके लिए apply कर सकते हैं जो की merit-based पर एडवीशन यहां पर लिए जाते हैं अब हम बात कर लेते हैं यहां पर courses available आप यहां से BA कर सकते हैं BA, BCOM, MBA बगएर जो की art and commerce के लिए है तो यहां पर art and commerce के साइन्स कोलेज के लिए है अब यहां पर हम एडवीशन प्रोसीजर के बारे में अगर हम बात करें तो यहां पर जो एडवीशन होता है वह भी merit-based पर होता है यहां पर entrance exam conduct नहीं कराया जाता है तो आप इसमें भी एडवीशन ले सकते हैं जो की थोड़ी होल कर यहां पर top college है लेकिन अगर हम science college के बारे में बात करें तो लेकिन फूर्थ नम्मर पर अगर आप government science college में एडवीशन लेना चाहें तो आप यहां पर निर्वह सिंग पटेल में एडवीशन ले सकते हैं यहां पर एडवीशन भी merit-based पर होगा जो की e-privase की site से आप इसके लिए registration करा सक सकते हैं और यहां पर जो courses available है same science के लिए सबी courses यहां पर available हैं जैसे BST biology maths यहां से आप कर सकते हैं BST computer science, BST biotechnology, BCA, MBA बगएरा आप यहां से कर सकते हैं अफ top 5 पर जो इसकी भी fees ना के बराबर है क्योंकि यहां पर हम बात कर रहे हैं वो top 5 government colleges हैं जो की इंदर में तो government colleges की फी है वो है government college इंदर राव जो की art and commerce का यह college है यहां पर भी इसमें सभी courses बिलकुल available रहेंगे वो art and commerce के लिए रहेंगे यहां पर आप BST भी कर सकते हैं और admission procedure के अगर हम बारे में बात करें तो यहां पर भी merit-based पर admission लिए जाते हैं यहां पर e-prabass की website से आप registration करा सकते हैं और इस college में admission ले सकते हैं यह भी art and commerce के लिए है अगर हम fees के बारे में बात करें तो fees की detail आपको description में लिंक मिल जागी fees बिलकुल नाके बरावर रहेगी दस हजार से आठ से दस हजार के पास रहेगी उससे भी कम रहेगी क्योंकि यह government college है यह हम वन इयर की आपको fee बता रहे हैं तो यहां पर यह थे हमारे top five government colleges और university जो की first पर था हमारे देवी अहिल्या विश्व विद्याला यूनिवर्सिट को खतम करते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो फ्लीज वीडियो को लाइक करें अपने दोस्तों के साथ जरूर सेयर करें ताकि उन्हें भी टाइम पर सही निउस मिलती रहे और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ्लीज चैनल को सब्सक क्याइब करें